दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है। CTET के नोटिफिकेशन को लेकर काफ़ी लोगों को कंफ्यूजन है। इसमें हम इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में भी डिटेल आपको डिस्कशन समझा देंगे, क्या लिखा है नोटिफिकेशन में। हिंदी में भी समझा देंगे आपको, इंग्लिश में भी समझा देंगे, दोनों भाषाओं में समझा देंगे, आपको कोई समस्या नहीं होगी। वीडियो को पूरा देखना और चैनल पर अगर आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और हमारा एक नया चैनल है जिसपे CTET को लेकर तैयारियां शुरू करने वाले हैं हम लोग। CTET का नया चैनल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसमें केवल CTET के बारे में ही पढ़ाया जाएगा, केवल CTET को ही टारगेट किया जाएगा, उसमें CTET के कोर्स के अलावा कुछ और नहीं उपलब्ध कराया जाएगा, इसलिए उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जिससे जो भी जानकारी आपको हो सबसे पहले मिले। पहले इसका इंग्लिश में वर्जन देख लेते हैं, फिर इसका हिंदी में वर्जन आपको समझा देंगे। ये केंद्रीय शिक्षा माध्यमिक बोर्ड ने प्रेस रिलीज जारी की है, इसमें लिखा है the national education policy 2020 has provided in the holistic provided a, a holistic vision for education that sing, signals a shift from the raw learning toward acquiring the competence in the 21st century skill NEP यानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 para emphasis standing TET in the, देख पा रहे होंगे आप, इसको पढ़ लीजिए पूरा, समझ लीजिएगा वीडियो को रोक कर। CBSE committed to the, इसको हम पूरा हिंदी में ट्रांसलेट नहीं करेंगे, अगले पेज में हम पूरा आपको हिंदी में दिखाएंगे। CTET ने एक सबसे इसमें मेन बिंदु जो सब लोगों को परेशान कर रहा है वो है with in the existing syllabus, यानी सिलेबस वही रहने वाला है और CTET and structure of the question paper, जो क्वेश्चन पेपर का सिलेबस है वही रहेगा, तो इसलिए आप परेशान ना हो CTET के सिलेबस को लेकर, उसमें स्ट्रक्चर वही है, सिलेबस वही है, बस मोड क्या हो गया है उसमें आपको ये देखना होगा कि मोड जो है ये परेशान कर रहा है, तो ये मोड बदल गया है, आप लोग जान लीजिए ऑनलाइन मोड में ही एग्जाम होने वाला है। It is also notified that next CTET examination will be conducted during, यानी कि जो नया CTET हमारा है वो दिसंबर 2021 जनवरी 2022 के भी मध्य कभी भी हो सकता है और ये ऑनलाइन मोड में होगा। Which will be motivated futuristic teacher will become computer literate और it will also save huge paper wastage on account in printing question paper and OMR sheet. यानी कि सारी चीज़ें जो बताई गई हैं वो बताई इसलिए गई हैं कि हमारा जो पेपर को प्रिंटिंग करने में जो खर्च आता है, प्रिंटिंग में जो कागज़ वेस्ट होता है, वो सारे कागज़ वेस्ट ना हो, इसके लिए सारा जो काम है और सेफ्टी को देखकर Covid protocol would ensure not only safety but would be facilitate faster processing the declaration of the result. यानी कि अभी ये इसका एक और मतलब है, ये पेपर ऑनलाइन होगा तो रिजल्ट भी बहुत तेज़ी से आएगा। बहुत तेज़ी का मतलब है कितनी तेज़ी से कि रिजल्ट तो वो दो दिन तीन दिन के अंदर दे देंगे आपको। ये पूरा इन्होंने बताया है, दिखा भी है, देख सकते हैं कि ये क्या क्या protocol would ensure not only safety, safety के लिए केवल नहीं, but would be facilitate a faster processing and declaration of result. The CBSE will set up facilitation centers in the districts where are the candidate will be providing free of cost facility of attempting online mock test. यानी कि अब क्या करेगा CTET, ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी आपको उपलब्ध कराएगा, जिससे आपको कोई समस्या नहीं होने वाली। तो ये आप देख पा रहे होंगे C TET dot N I C dot in, इस पर जाकर ईमेल भी कर सकते हैं।
जो कि इसका दिया गया है C B S E dot N I C dot in, इस पर आपको मिल जाएगा नोटिफिकेशन। और अगर अभी तक अपडेट नहीं हुआ तो अपडेट हो जाएगा जल्द, क्योंकि काफ़ी लोगों को परेशानी हो रही थी। तो इसका हिंदी वर्जन के लिए काफ़ी लोग परेशान होंगे कि हिंदी वर्जन क्या है, तो हिंदी वर्जन चलिए देखते हैं। इसमें कहा गया है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ने शिक्षा के लिए एक समग्र दृष्टिकोण प्रदान किया है जो एक बदलाव का संकेत देता है, रटने से लेकर दक्षता हासिल करने और इक्कीसवीं सदी के कौशल हासिल करने की ओर, यानी ईपी न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 सामग्री तथा दोनों के संदर्भ में बेहतर परीक्षण सामग्री विकसित करने के लिए टीईटी को मजबूत करने पर जोर देती है। शिक्षा शास्त्र, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, डिजिटल साक्षरता, डिजिटल शिक्षा शास्त्र, प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी के उपयोग और इसके पर भी जोर देता है। एकीकरण ताकि पूरे देश में डिजिटल रूप से सशक्त समाज में बदला जा सके। यानी जो सरकार की नीतियां हैं कि सभी को डिजिटलाइजेशन करना है, सरकार की नीतियां हैं कि सभी को डिजिटल मोड पे, सभी को ऑनलाइन मोड पे हर चीज़ को लाया जाए, उस उसी दिशा में सीबीएसई भी काम कर रहा है कि उद्देश्यों कायम रखना है। टीटी सीबीएसई केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध है। और देखिए अब ये जो मेन पॉइंट इसमें देख रहे हैं, गुणवत्ता बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध है, इस एग्जाम का लेवल समझ सकते हैं आप, थोड़ा काफ़ी थोड़ा ठीक ठाक पेपर आएगा इस बार। प्रवेश करने के लिए योग्यता और जुनून के साथ उम्मीदवारों को आकर्षित करने और फिल्टर करने के लिए अपने मूल उद्देश्य को दर्शाता है। शिक्षण पेशा CTET के शिक्षण में प्रवेश करने के लिए मूल और महत्वपूर्ण दक्षताओं को प्रतिबिंबित प्रतिबिंबित करना चाहिए। पेशे से इन पहचानी गई दक्षताओं को वैधता, विश्वसनीयता, निष्पक्षता की उचित डिग्री के साथ साथ मापे, इसलिए यह अधिसूचित किया जाता है कि सीटी के मौजूदा पाठ्यक्रम की संरचना के भीतर प्रश्नपत्र, तथ्यात्मक ज्ञान कम और अधिक का आकलन करने के लिए प्रश्नपत्र विकसित किए जाएंगे। वैचारिक समझ, अनुप्रयोगों, समस्या समाधानों, तर्क, आलोचनात्मक सोच फोकस होगा। विषय को पढ़ाने की उम्मीदवारों की समझ का आकलन करने पर उनके शैक्षणिक सामग्री ज्ञान, उनके स्कूली पाठ्यक्रम में विशेष विषय की प्रासंगिकता और विषय को पढ़ाने के अन्य आयाम जैसे शैक्षणिक सामग्री ज्ञान, शिक्षण अधिगम की योजना का आकलन करने के लिए प्रश्न शामिल किए जाएंगे। समझ सकते हैं कुछ बदलाव हो रहा है, पहले ही बताया था हमने कि कुछ ना कुछ बदलाव मिलेगा और वही हुआ, जो कहा था वही हुआ, लेकिन लोग जब तक देखते नहीं तब तक मानते नहीं। तो चलिए, अनुभव और धारणात्मक स्पष्टता विकसित करने के लिए रणनीतियाँ, शिक्षण अधिगम सहायक सामग्रियों का उपयोग, मूल्यांकन और धारणाएं और ये नमूना प्रश्न किए जाएंगे। सीटी परीक्षा की तैयारी करें तो ये भी अधिसूचित किया जाता है कि अगली सीटी CTET जो है इस परीक्षा दिसंबर 2021 जनवरी के दौरान की जाएगी। 2022 ऑनलाइन मोड में, जो भविष्य के शिक्षकों को कंप्यूटर साक्षर बनने के लिए प्रेरित करेगा। यानी कि क्या है, शिक्षक कंप्यूटर साक्षर बनाने के लिए ऐसी परीक्षाओं का आयोजन किया जा रहा है। यह भी होगा प्रश्न पत्रों और ओएमआर सीट की छपाई के कारण कागज की भारी बर्बादी को बचाएं, यानी कि बचाना है। ऑनलाइन सीटी सख्त कोविड प्रोटोकॉल के अनुरूप परीक्षा न केवल सुरक्षा सुनिश्चित करेगी बल्कि तेजी से सुविधा प्रदान करेगी। प्रश्नकरण और परिणामों की घोषणा सीबीएसई उन जिलों में सुविधा केंद्र स्थापित करेगा जहां उम्मीदवारों को ऑनलाइन मॉक टेस्ट देने की सुविधा प्रदान की जाएगी, यानी मुफ्त मॉक टेस्ट प्रदान की जाएगी। यानी आप लोग अब समझ सकते हैं कि पेपर का स्तर भी थोड़ा टफ होगा, और ऑनलाइन मोड में होने से अब आपको कुछ ऑफलाइन वालों को ऑनलाइन में काफ़ी परेशानी होगी। दोस्तों, इसके लिए हमने किया क्या है कि हमने एक नया चैनल क्रिएट किया है, उसमें काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं, हज़ारों की संख्या में लोग उसमें जुड़ चुके हैं। आप लोग भी जुड़िए, उसमें चैनल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है नए चैनल का, उस पर जाइए और वहाँ पर CTET को लेकर ही टारगेट किया जाएगा। आपको अच्छी शिक्षा उपलब्ध कराने का विश्वास हम दिलाते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक और उस चैनल का लिंक दिया है, उस पर भी जाइए। अगर वहाँ तक अभी ज्वाइन नहीं किया तो उनको भी ज्वाइन कीजिए। दोस्तों, इस वीडियो में आपको जो जानकारी हमने दी वो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। चलिए इस वीडियो को हम लोग यहीं समाप्त करते हैं। आप लोगों ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, इसके लिए आप सभी लोगों का शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।